नमस्कार दोस्तों मैं हूँ विवेक और आप देख रहे हैं आपका अपना प्यारा चैनल गार्णिंग विवेक अंजली आज मैं आपको बताऊंगा कि कैलेंडूला प्लांट को गमले में कैसे ट्रांस्प्लांट करें और उसकी स्वाइल मेडिया कैसी होने चाहिए और इसके लिए कितने इंच का गमला हमें लेना चाहिए यह देखिए यह हमारा आट इंच का पॉट है जिसमें मैंने मिट्टी पहले से ही पर रख की है अब इस गमले में मैं इस कैलेंडूला के पॉटे को ट्रांस्प्लांट करूँगा पॉटे को लगाने के लिए हम इसमें से पहले इस गमले से थोड़ी मिट्टी बाहर निकाल लेंगे इस तरीके से और फिर हम इस पॉलिवेक से इस पॉटे को निकाल के हम इस गंबले में उसको बैठा देंगे इस तरीके से यह देखिए इसको माने बैठा दिया है इसमन और इसको चारो तरफ से मिट्टी से फिर कवर कर देंगे यह देखिए मिट्टी डाल के इसको अच्छे से कवर कर देंगे यह देखिए ऐसे इसको हलकेल के हांतों से हम दवाते भी जाएंगे यह देखिए ऐसे यह देखिए कलेंडुला का पौदा अब हमारा लग चुका है यह देखिए अब लगाने के बाद हम इसमें पानी देंगे पानी देने के बाद इसको एक दो दिन तक हम सेमी शेड एरिया में रखेंगे इसके बाद हम इसको फुल सनलाइड में रख सकते हैं यह देखे हमारा पौधा लग चुका है गमले में आसा करता हूँ आपको यह हमारी बीडियो फसंद आई होगी अगर आपको यह बीडियो फसंद आई है तो बीडियो को लाइक करें शेयर करें और कमेंट्स करें और अगर चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब चरूर करें धन्यवाद